उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास ही नहीं होगा। तो जरूरी है बातें समझाना। इन पांच लोगों के साथ मिलकर व्यापार चलाने के लिए ढाई लाख रुपए खर्च हो रहे हैं। बहुत सारे बिजनेसेस में बिजनेस ओनर एक बिजनेस को चलाने के लिए हर एम्प्लॉयर से मेरी रिक्वेस्ट है जरूर कैलकुलेट करे कि उसकी कंपनी में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉय हैं और टोटल खर्चा कितना है, ताकि उसको ये पता लगे। देखो आज का ये वीडियो है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है हर बिजनेस ओनर के लिए, हर उस बिजनेस ओनर के लिए जिसके पास दो चार पाँच दस बीस पचास सौ दो सौ एम्प्लॉय काम करते हैं। अब जो एम्प्लॉय काम करता है ना, एम्प्लॉय को कई बार लगता है कि भाई जो भी सैलरी मुझे दे रहे हैं, अगर मैंने इतना काम भी कर दिया तो मेरी जिम्मेदारी पूरी हो जाती है। लेकिन वास्तविकता में ना स्थिति कुछ और है। उसके लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि एक बिजनेस में एक एम्प्लॉय की कितनी कॉस्ट आती है। एम्प्लॉय क्या सोचता है, भाई जो सैलरी मुझे दे रहे हैं वही मेरी कॉस्ट है, इतना ही मुझे बिजनेस करके देना है। कि भाई अगर मैं बीस हज़ार रुपये सैलरी ले रहा हूँ ना और मैं एक लाख का बिजनेस करके दे रहा हूँ, तो उसको लगता है कि मैंने एक लाख का बिजनेस कर दिया, सैलरी मेरी बीस हज़ार है, अरे मैं तो कई गुना अपने एम्प्लॉयर को काम पैसा कमा के दे रहा हूँ। आज इस बात को ना अच्छे से समझ लेते हैं। और मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप एक एम्प्लॉयर हैं तो ये वीडियो अपने एम्प्लॉयज़ के साथ ज़रूर शेयर करना। पहले आप अच्छे से कैलकुलेशन लगाना, जब आपको बात समझ में आए तो शेयर करना, ताकि वो भी इस बात को महसूस कर सकें कि उनकी सैलरी कॉस्ट क्या बैठती है। मान लेते हैं पांच एम्प्लॉय हैं, बीस हज़ार रुपये पर एम्प्लॉय की सैलरी है, तो एक लाख रुपए सैलरी हो गई जो हम एम्प्लॉयज़ को पे कर रहे हैं। अब मान लीजिए वहां का रेंट है, ये तो होगी सैलरी, रेंट मान लेते हैं, रेंट मान लेते हैं पचास हज़ार रुपये। लेकिन कई बार इस जगह का रेंट डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख भी हो सकता है। आपको भी पता आपके शोरूम का रेंट कितना है, आजकल सब चीज़ बिल्कुल ओपन है। फाइन। रेंट के बाद इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी मान लेते हैं बीस से पच्चीस हज़ार रुपये एवरेज आती है, जिसमें आपका बिजली का बिल हो गया, लिफ्ट का बिल हो गया, पानी का बिल हो गया। आपको तो पता ही है आजकल एम्प्लॉयर पानी को लेकर कितना विवाद कर रहे हैं, है ना। ये हो गया। इसके अलावा टी, कॉफ़ी, स्नैक्स, अभी मैंने इसमें वो ग्राउंड लेवल एम्प्लॉय काउंट नहीं किए हैं क्योंकि उनका काम सेल करना नहीं है। आपका पियोन है, आपका जो भी फ्लोर क्लीनर वाला पर्सन है, उनको तो हम काउंट ही नहीं कर रहे हैं। लेकिन मिसलेनियस खर्चा मान लेते हैं पच्चीस हज़ार रुपये। फाइन। इसके अलावा आप मान लो दस से पंद्रह हज़ार रुपये आपके लग जाएंगे रेंट के अलावा, इलेक्ट्रिसिटी के अलावा आपके कौन से खर्चे हो गए, मोबाइल फ़ोन। अगर पांच एम्प्लॉई हैं तो पांच मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल हो रहे होंगे, पाँच सौ रुपये का एवरेज लगा लो, पच्चीस सौ रुपये हो गए। प्लस उसके बाद इंटरनेट, आजकल ढाई हज़ार तीन हज़ार से हम कम का कोई पैकेज नहीं है। उसके अलावा वेयर एंड टेयर होते रहते, कोई मोबाइल चोरी हो गया, कोई मोबाइल खो गया, कोई इंटरनेट काम नहीं कर रहा, कोई लैपटॉप काम नहीं कर रहा, उसकी मेंटेनेंस हो रही है, सर्विस हो रही है। अभी मैं इन्वेस्टमेंट की बात नहीं कर रहा, बिजनेस सेटअप पे कितना इन्वेस्टमेंट लगा है, लगभग हम मान लेते हैं पच्चीस हज़ार रुपये और मान लेते हैं। तो कोई भी एक अमाउंट ले लो, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख रुपए मान लेते हैं। अब इन्हीं पांच, अभी सारी बात छोड़ दो कि कितनी सेल आएगी, कितना क्या आएगा, इन पांच लोगों के साथ मिलकर व्यापार चलाने के लिए ढाई लाख रुपए खर्च हो रहे हैं, including rent and all expenses. अब इन्हीं की एवरेज निकाल लो, अब वो कितने का पड़ गया? जो एम्प्लॉय बीस हजार रुपए सैलरी ले रहा है उस साइट पर काम करने के लिए उसकी कॉस्ट पचास हजार है। अभी मैं सेल की नहीं बात कर रहा, है ना, जो इस ऑफिस प्रीमिसेस पर बैठे हैं उससे रिलेटेड जितने भी खर्चे हैं वो है तो उसी के ना बिजनेस के। तो जो एम्प्लॉय बीस सैलरी ले रहा है उसकी बैठने की कॉस्ट पचास हजार रुपए आ रही है। अब सेल की बात करते हैं। अब सेल की बात क्या करते हैं, चलो इसको सेल से कैलकुलेट कर लेते हैं। ये तो समझ में आ गया आपको, चलो इसको सेल से कैलकुलेट करते हैं। अब मान लो किसी बिजनेस में दस परसेंट का प्रॉफिट है। अब ये ना बिजनेस टू बिजनेस वेरी करता है, किसी में दस परसेंट है, किसी में बीस है, किसी में पच्चीस है, किसी में पचास है। पर जनरल ये माना जाता है कि व्यापारिक जो प्रॉफिट है वो बीस परसेंट। अभी तो खर्चे में और पचास आपको गिना सकता हूँ। हर साल इन पूरे के साथ जीएसटी रिटर्न फाइल होती है, इनकम टैक्स फाइल रिटर्न होती है, और जीएसटी के चालान होते हैं, अकाउंटेंट की फी होती है, और भी बहुत सारे इंप्लॉय लगते हैं ना इसके अलावा। पर मैंने जनरल माना है, यही मान लेते हैं खाली, तो प्रॉफिट है दस परसेंट। अब दस परसेंट में एक एम्प्लॉय को पचास हजार कॉस्ट आ रही है, तो कितनी सेल करे? पांच लाख का दस परसेंट होता है, पांच लाख का दस परसेंट होता है पचास हजार। मतलब अगर हर एम्प्लॉय पांच लाख की सेल करेगा दस परसेंट प्रॉफिट से, तो उसकी कॉस्ट पूरी होगी एक महीने की। अब पांच एम्प्लॉय हैं उस शोरूम पर, तो पांच गुना में पांच लाख, मतलब पच्चीस लाख रुपए की सेल पर खर्चा पूरा होगा अगर दस परसेंट प्रॉफिट है तो। अगर किसी एम्प्लॉय ने एक महीने काम किया, दूसरे महीने रिजल्ट नहीं आया, तीसरे महीने रिजल्ट नहीं आया, चार महीने बाद उसने सेल लेके आया, तो चार महीने बाद ऐसा तो नहीं चौथे महीने सैलरी लेगा, तीन महीने लेगा नहीं, तो एक्यूमुलेट सैलरी भी तो हो रही है, तो एक्यूमुलेट रेंट भी तो हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी भी तो हो रही है, स्टाफ सैलरी के अलावा सब कुछ खर्चे भी तो हो रहे हैं। तब उसको कितनी सेल करनी होगी पांच महीने बाद? वही पांच लाख गुना में पांच, पच्चीस लाख रुपए की सेल करेगा, तो समझो उसका पिछला पूरा बर्डन अभी खत्म हुआ है, प्रॉफिट नहीं आया। प्रॉफिट जब आएगा अगर उसने छह लाख की सेल की है, सात लाख की की है, आठ लाख की की है, एक्युमुलेटेड सेम रेशो में बढ़ा के की है। जितना आपको पे कर रही है कंपनी उतना ही रिवेन्यू भी आ रहा है ना, तो कंपनी घाटे में है, हंड्रेड परसेंट घाटे में है। वो बात अलग है कि प्रॉफिट रेशो दस की जगह बीस होगा तो पांच की जगह ढाई की सेल आ जाएगी, पर जीरो सेल पर कभी भी खर्चा पूरा होने वाला नहीं है। एक एम्प्लॉय जिसको बीस पे कर रहे हैं उसकी वर्किंग कॉस्ट पचास की है। हर एम्प्लॉयर से मेरी रिक्वेस्ट है जरूर कैलकुलेट करे कि उसकी कंपनी में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉय हैं और टोटल खर्चा कितना है, ताकि उसको ये पता लगे कि एक एम्प्लॉय के ऊपर मैं कितना पैसा खर्च कर रहा हूं उस बिजनेस को चलाने में, तो उतने रेशियो ऑफ प्रॉफिट से कितना मैं उस पर बर्डन डालूं, कितनी सेल उससे लूं, ताकि मैं कवर कर पाऊं सारी चीजों को। अगर आपने ये प्लानिंग नहीं करी तो बिजनेस में आप हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि फेल हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा आपको अपने एम्प्लॉय को क्या टारगेट देना है या अपने एम्प्लॉय से कितना रिजल्ट चाहिए, या एम्प्लॉय को ही नहीं पता होगा कि यार मैं तो बहुत अच्छा बिजनेस दे रहा हूं, मुझे तो लगता है कंपनी लाखों में कमा रही होगी। तो उसके पीछे का सीक्रेट देखो, बहुत सारे बिजनेसेस में बिजनेस ओनर एक बिजनेस को चलाने के लिए अपनी प्रीवियस सेविंग को लगाता रहता है, इन्वेस्टमेंट को लगाता रहता है।
एम्प्लॉय को थोड़ी पता होता उसके पास कितने रिसोर्सेज ऑफ बिजनेस है जहां से पैसा आ रहा है। उधर का पैसा इस बिजनेस में, उधर का पैसा इस बिजनेस में। उनको लगता है भाई बहुत बढ़िया है, बहुत मजे से सब कुछ चल रहा है। तो चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए ये कैलकुलेशन हर एम्प्लॉयर को लगानी चाहिए और हर एम्प्लॉयर को अपने एम्प्लॉय को भी ये समझाना चाहिए कि उसकी कॉस्ट कितनी आती है, तभी एम्प्लॉय को पता लग पाएगा। क्योंकि एम्प्लॉय का जो माइंडसेट है वो उसको बिजनेस के बारे में क्या पता, डिटेल्ड क्या पता। तो डिटेल जब तक आप अपने एम्प्लॉय को बताएंगे नहीं, उनको समझ नहीं आएगा, उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास ही नहीं होगा। तो ज़रूरी है बातें समझाना। और इससे रिलेटेड ना वीडियोस आपको यूट्यूब पर नहीं मिलने वाली। मैं एक बिजनेस ओनर हूं, मैं एक फैक्ट्री रन करता हूं, मैं शोरूम रन करता हूं, मैं कॉर्पोरेट सेक्टर रन करता हूं, मैं अपने इंस्टीट्यूट रन करता हूं, इसीलिए मुझे पता है कि ऑपरेटिंग कॉस्ट कैसे निकालनी है। ये कोई बिजनेस कोच का फार्मूला नहीं है कि कोई थियोरेटिकली आपको ऐसे बता देगा। आप कैलकुलेट करें, आपको सब समझ में आएगा। इसीलिए इस वीडियो को आप ध्यान से समझिए, अपने एम्प्लॉयज़ के साथ शेयर कीजिए और खुद बैठकर एक बजट बनाइए कि आपके एक एम्प्लॉय की कॉस्ट आपके लिए कितनी आती है, प्लस आपको एक एम्प्लॉय को कितना टारगेट देना है ताकि उतनी सेल अचीव करके वो अपना खर्चा पूरा कर सके। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी डाउट है या प्रश्न है तो वो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिख दें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, स्पेशली बिजनेस को लेकर, तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।